अभी मिली खवर के नुसार कॉंग्रेस के वरिष नेता पीसी चाको ने पार्टी से इस्थिपा दे दिया है बता दे कि पीसी चाको ने कॉंग्रेस के अंतरी मध्यक्ष सोनिया गांधी को अपना इस्थिपा वेजा है PC चाको दिली कॉंग्रेस के प्रभाड़ी रच चुके हैं हाला कि 2020 में दिली विथांसवा चुनाब में पार्टी को जीत नहीं दिला पाने की वज़ा से उन्होंने प्रभाड़ी पत्स इस्थिपा दे दिया था केरल चुनाप से पहले PC चाको का कॉंग्रेस से सीपा देना कॉंग्रेस के लिए एक बड़ा जटका है कौन है PC चाको आईए जानते हैं PC चाको का जल्म 29 सितंबर 1946 को केरल के कांचिरा पल्ली सहर में हुआ है उनकी गिन्ती कॉंग्रेस के वरिष निताओं में होती है वे केरल की 300 लोगसवा सीट से पूर्व सांसद रह चुके हैं वे 2009 से 2014 के बीच लोगसवा सांसद रह चुके हैं उन्होंने केरला इंवर्सिटी से असनादक की है वे केरल स्टूडेंस यूनियन के माध्यम से सक्रिय राजनीती में आएं और पदो पर रहें वे भारतिय यूवा कॉंग्रेस के प्रदेक्स अध्यक्ष भी राज चुके हैं 1980 में वे केरल विधान सभा में पिरावन निरवाजन छेतर से चुने गए और उद्दोग मंत्री भी बनाए गए वहीं 1998 से 2009 तक 2G स्पेक्टरम और दूर संचार लाइसेंस देने के कथित घोटानले की जाज करने वाली सयुक्त संसदिय समीती के अध्यक्ष भी राज चुके हैं वे अखिल भारती कॉंग्रेस समीती के अधिकारिक प्रवक्ता भी हैं आपको बता दे कि BJP ने चाको पर 2G मामले पर JPC रिपोर्ट में बदलाब करने और कॉंग्रेस सरकार द्वारा भ्रष्टाचार को कवर करने के लिए रिपोर्ट को अस्टीमर करने का आरोप लगाया ह भाजपा ने लोकसभा ध्यक्ष मीरा कुमार द्वारा रिपोर्ट के विरोध में भाजपा नेताओं को अनुमत्ती देने से इनकार करने पर भी इसी तरह की निरासा व्यक्त की थी 2014 के लोकसभा चुनाबों में चाको ने भारतीय राश्ट्री कॉंगरेस के टिकट के तहक चड़कुड़ी लोकसभा निरवाचन छेतर से चुने जाने की मांग की थी हाला कि उन्हें सीनेक लकार इनोसेंड द्वारा चुनाब में हार का सामना करना पड़ा आपका उनके इस थीवे पे क्या करना है कमेंट जरूर करें